My dear students, welcome back to my channel. आज हम आपको इस वीडियो में कक्षा दस चित्रकला की स्मृति चित्रण के बारे में चर्चा करेंगे, जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। आपके बोर्ड एग्जाम में 20 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें 10 आपके स्मृति चित्रण के भी क्वेश्चन आएंगे। अगर आप लोग इस वीडियो को देख लेते हैं तो आपकी जो भी स्मृति चित्रण के प्रश्न आएंगे आपको इसी वीडियो से देखने को मिल सकते हैं। तो आइए चलते हैं, वीडियो को शुरू करें। पहला प्रश्न है, स्मृति चित्रण में व्यक्ति किसी वस्तु को कैसे पहचानता है? स्मृति चिंतन द्वारा, स्मृति भंडारण द्वारा, मानव चित्रण द्वारा, प्राकृतिक चित्रण द्वारा। तो स्मृति चित्रण जो है उसकी पहचान होती है स्मृति भंडारण के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी जाएगा। दूसरा है, स्मृति चित्रण में चित्रकार की किस क्षमता में सुधार आता है? सोचने, रहने, अभिव्यक्ति, स्वतंत्रता। तो स्मृति चित्रण में चित्रकार की जो अभिव्यक्ति की क्षमता में सुधार आता है। अगला है, स्मृति चित्रण में किसका विशेष ध्यान रखा जाता है? संयोजन का, लय का, वास्तविकता का, ये सभी। तो आंसर जाएगा आपका डी, ये सभी, सभी चीज़ों का ध्यान रखा जाता है। चौथा है, चित्रण में छाया और प्रकाश को दर्शाने के लिए सामान्यतः किस पेंसिल का प्रयोग किया जाना चाहिए? Two B, H B, four B, लाल पेंसिल। तो आ जाएगा आपका टू बी। अगला है, स्मृति चित्रण के किस सिद्धांत में पेंसिल को पेन की तरह पकड़ा जाता है? नेत्र दशा, पेंसिल पकड़ना, रेखाओं को खींचना, चित्र संयोजन। तो आंसर आ जाएगा पेंसिल पकड़ना। ठीक है, जैसे आप पेन पकड़ते हैं उसी तरह पेंसिल भी पकड़ा जाता है। अगला है, स्मृति चित्रण में बार बार आंखों को बंद क्यों किया जाता है? गलतियां कम करने हेतु, रंगने हेतु, बड़ा करने हेतु, संरचना को छोटा करने हेतु। तो आंसर आपका आ जाएगा ए पे, गलतियां कम करने हेतु। जब आप बार बार आंख बंद करेंगे तो आपसे गलती कम होगी, आपका ध्यान उसी पे कंसंट्रेट होगा। अगला प्रश्न है, वस्तुओं के प्रारंभिक चित्रण में किसका प्रयोग किया जाना चाहिए? बड़ी रेखाओं का, छोटी रेखाओं का, हल्की रेखाओं का, लाल रंग रेखाओं का। आंसर जाएगा वो सी में, हल्की रेखाओं का। जब भी आप चित्र पहले बनाते हैं तो सबसे पहले हल्की रेखाओं को बनाते हैं ताकि सुधार आप उसका कर सकें। अगला है, स्मृति चित्रण में पीछे की वस्तुओं को किस रंग से सुसज्जित किया जाता है? गहरे रंग से, हल्के रंग से, काले रंग से, पीले रंग से। तो जो पीछे का चित्र होता है उसको आप हल्के रंग से जो है सुसज्जित करेंगे। अगर आपके आगे का चित्र है, आपके नज़दीक है, तो उसको गहरे रंग से बनाएंगे। अगला है, स्मृति चित्रण विधि के अंतर्गत किस प्रकार की चित्रण विधि लगभग समान होती है? वृत्त की, आयत की, शंकु की, आयत की एवं वर्ग की। तो किसकी चित्रण सब आस जो है एक जैसी होती है? तो आयत एवं वर्ग के जो चित्रण होते हैं वो एक जैसे होते हैं। बाकी ये वृत्त है, ये आयत है, ये अलग अलग होते हैं। ठीक है, तो आयत और वर्ग में चार भुजाएं होती हैं, एक उस एक ही तरह होता है।
अगला है, वस्तु में शेड डालते समय मुलायम रबड़ का प्रयोग किया जाना चाहिए जिससे चित्र स्पष्ट हो, चमक पर प्रभाव ना पड़े, रंग ना उड़े, कागज गंदा ना हो। तो यहाँ से आपका आएगा ऑप्शन बी, चमक पर प्रभाव ना पड़े। अगला प्रश्न है, स्मृति चित्रण में रेखाओं को हमेशा किस दिशा में खींचना चाहिए? ऊपर से नीचे, दाएँ से बाएँ, केवल ऊपर की ओर, नीचे की ओर। तो हो जाएगा ऊपर से नीचे की ओर, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला है, वस्तुओं की संरचना व आकृति को समझ पाना किस कारण संभव होता है? स्मृति क्षमता, स्मरण शक्ति, स्मृति भंडारण, स्मृति चित्रण। आंसर जाएगा आपका स्मृति भंडारण के द्वारा जो है चित्र हम लोग समझ पाते हैं। अगला है, किसी वस्तु की अनुभूति कर उसका चित्रण करना कहलाता है। दृश्य चित्रण, स्मृति चित्रण, मानव चित्रण, गौण चित्रण। आंसर जाएगा स्मृति चित्रण, क्योंकि आप स्मृति के आधार पर जो सोच के उसको आप बनाते हैं। अगला है, स्मृति चित्रण में मोटी रेखाओं से किस भाग को दिखाया जाता है? प्रकाश वाले भाग को, गहरे वाले भाग को, छाया को, मध्य गहराई को। तो मोटे वाले रेखाएँ जो होती है वो छाया को दिखाती हैं। कभी-कभी प्रश्न इस तरह से पूछा जाता है कि जो है छाया को दिखाने के लिए किस रेखाओं का प्रयोग करते हैं, तो आशा आंसर जाएगा मोटी रेखाओं को। ठीक है। अगला है, दृष्टि रेखा पर बर्तन का चित्र बनाने के लिए सबसे पहले क्या किया जाता है? ऊंचाई का अनुमान लगाते हैं कि लंबाई का अनुमान, कि चौड़ाई का अनुमान, कि गहराई का अनुमान। तो आ जाएगा आपका आंसर ऊंचाई का अनुमान, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा बेलनाकार आकृति का उदाहरण नहीं है? बाल्टी, कांच का ग्लास, गैस सिलेंडर, फुटबॉल। ठीक है, तो बाल्टी भी बेलन टाइप का होता है, कांच का गिलास भी होता है, गैस सिलेंडर भी, लेकिन फुटबॉल जो है बेलन के आकार का नहीं होता है। अगला है, कागज तथा चित्र संयोजन के अनुसार कागज पर चित्र को किसके अनुरूप बनाना चाहिए? लंबाई के अनुरूप, चौड़ाई के अनुरूप, लंबाई चौड़ाई के अनुरूप, रंग के अनुरूप। तो हो जाएगा लंबाई चौड़ाई के अनुरूप। जितना लंबाई चौड़ाई कागज का होगा उसी अनुसार हम लोग उस पर चित्र बनाते हैं। अगला है, स्मृति चित्रण के अंतर्गत वृत्ताकार आकृति के चित्रण में किसका महत्वपूर्ण योगदान होता है? त्रिज्या का, व्यास का, क्षेत्रफल का, कोण का। तो आंसर जाएगा त्रिज्या, क्योंकि जितना बड़ा त्रिज्या हम लेंगे उतना ही बड़ा जो है वृत्ताकार आकृति यानी व्यास बनेगा। ठीक है, ये त्रिज्या के ऊपर डिपेंड होता है। अगला है, बेलनाकार वस्तु के चित्रण में उसके आकार का आयत बना, बनाया जाता है जिससे उसकी लंबाई चौड़ाई का अनुपात होना चाहिए। एक अनुपात दो, दो अनुपात चार, चार अनुपात एक, एक अनुपात चार। <clears throat> Answer जाएगा एक अनुपात चार। अगला है, स्मृति चित्रण के किस सिद्धांत में चित्र को कागज की लंबाई चौड़ाई के अनुसार बनाया जाता है? पेंसिल पकड़ना, रेखाओं को खींचना, चित्र संयोजन, नेत्र दशा। तो आंसर जाएगा चित्र संयोजन।
अगला प्रश्न है, स्मृति चित्रण में चित्रकार की किस शक्ति का विशेष महत्व होता है? स्मरण शक्ति, गहन निरीक्षण, मानसिक शक्ति, ये सभी। तो आंसर जाएगा आपका ये सभी। अगला है, निम्नलिखित में से कि कौन वस्तुओं को, वस्तुओं की पहचान में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? ज्ञान, आलेखन, स्मृति भंडारण और स्मरण क्षमता। आंसर आ जाएगा आपका स्मृति भंडारण। स्मृति भंडारण के द्वारा जो है हम वस्तुओं को पहचान कर पाते हैं। अगला है, स्मृति चित्रण में किसका महत्वपूर्ण योगदान नहीं होता? संयोजन का, लय का, प्रवाह का, छाया का। तो आंसर जाएगा आपका छाया का। इसके बाद देखें, स्मृति चित्रण में चित्रण प्रत्येक दशा में कितने सेमी से बड़ा होना चाहिए? दस से, पाँच से, पंद्रह से, पच्चीस से। तो पंद्रह सेंटीमीटर से चित्र बड़ा होना चाहिए, उसे छोटा ना रहे। अगला है, स्मृति चित्रण में पेंसिल पकड़ने के तहत कितनी विधियों का अनुपालन किया जाता है? एक, दो, तीन, चार। तो आंसर आ जाएगा दो। ठीक है। अगला है, नेत्र दशा सिद्धांत के अंतर्गत आगे की वस्तुओं को कौन से रंगों से सजाया जाता है? हल्के रंगों से, लाल रंगों से, गहरे रंगों से, पीले रंगों से। आंसर जाएगा आपका सी में गहरे रंगों से। जो आगे की वस्तुएँ होती हैं उसको गहरे रंग से दिखाते हैं और जो पीछे की वस्तुएँ होती हैं उसको हल्के रंग से दिखाते हैं। अगला है, स्मृति चित्रण विधि के अंतर्गत अमरूद के चित्रण को किस आकृति में रखा जाता है? वृत्ताकार, बेलनाकार, आयताकार, वर्गाकार। जो अमरूद का आकार होता है वो बेलन जो है, सॉरी, वृत्त के जैसा होता है, गोले के जैसा होता है, इसलिए इसको हम वृत्ताकार श्रेणी में रखते हैं। अगला है, स्मृति चित्रण, स्मृति चित्रों में सबसे अधिक गहरे रंग को प्रदर्शित करने के लिए किस पेंसिल का प्रयोग किया जाता है? H B, two B, four A B या एट बी। आंसर जाएगा आपका एच बी, क्योंकि एच बी पेंसिल सबसे ज़्यादा गहरी होती है। अगला है, स्मृति चित्रण के अंतर्गत वृत्ताकार आकृति के चित्रण में किसका महत्वपूर्ण योगदान होता है? त्रिज्या का, व्यास का, क्षेत्रफल का, कोण का। तो वृत्त को बनाने के लिए सबसे महत्वपूर्ण होगा त्रिज्या। जितना बड़ा त्रिज्या होगा उतना बड़ा हम लोग वृत्त बना पाएंगे। बेलनाकार वस्तु के चित्रण में उसके आकार का आयत बनाया जाता है जिससे उसकी लंबाई चौड़ाई में अनुपात होना चाहिए। तो आपका आ जाएगा एक अनुपात चार हो जाएगा। अगला है, स्मृति चित्रण के किस सिद्धांत में चित्र को कागज की लंबाई चौड़ाई के अनुसार बनाया जाता है? पेंसिल पकड़ना, रेखाओं को खींचना, चित्र में संयोजन, नेत्र दशा। तो हो जाएगा चित्र का संयोजन, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मानव मस्तिष्क में आसपास की वस्तुओं की संरचना का सुरक्षित रहना क्या कहलाता है? स्मृति, स्मृति चित्रण, स्मृति भंडारण, स्मरण। तो स्मृति भंडारण हो जाएगा। अगला है, स्मृति भंडारण भंडारण के कारण क्या संभव होता है? वस्तुओं की पहचान करना, वस्तुओं के आकृति को समझ पाना, वस्तु की संरचना को समझ पाना, उपरोक्त सभी। आंसर जाएगा डी, उपरोक्त सभी।
अगला है, किसी अनुभूतित वस्तुओं का चित्रण करना सामान्यतः क्या कहलाता है? स्मृति चित्रण, मानव चित्रण, प्राकृतिक चित्रण, दृश्य चित्रण। तो आपका आंसर हो जाएगा स्मृति चित्रण। चौदह है, चौथा, स्मृति चित्रण में चित्रकार के किस गुण व शक्ति को देखा जाता है? स्मृति चेतना, निरीक्षण शक्ति, स्मृति कौशल, ये सभी। तो सभी गुण को देखा जा सकता है। अगला है, स्मृति चित्रण किसके विकास में महत्वपूर्ण योगदान देता है? अभिव्यक्ति क्षमता में, कलात्मक अभिरुचि में, स्मृति चेतना में, ये सभी। आंसर जाएगा ये सभी भी। स्मृति चित्रण में किन बातों का विशेष ध्यान रखा जाना चाहिए? संयोजन का, रेखांकन में प्रवाह एवं लय का, चित्र की वास्तविकता का, उपरोक्त सभी। आंसर जाएगा उपरोक्त सभी। तो ज़्यादातर ऑप्शन में उपरोक्त सभी ही मिलता है, आप उसको जरूर ट्रिक लगा देंगे। अगला प्रश्न है, चित्रण को प्रभावी बनाने में किसका योग विशेष योगदान होता है? छाया का, प्रकाश का, पेंसिल का, ये सभी। तो आंसर जाएगा ये सभी, क्योंकि सबका ही जो है विशेष योगदान होता है। स्मृति चित्रण में वृत्त का दीर्घ वृत्त के रूप में चित्रण किसके कारण किया जाता है? त्रिज्या, परिधि, व्यास, क्षेत्रफल। तो वृत्त हो चाहे दीर्घ वृत्त हो, यह सब किस पे ऊपर निर्भर होता है? तो त्रिज्या के ऊपर, ठीक है। अगला है, चित्र को बनाने में किन सामग्रियों का उपयोग किया जाता है? ड्राइंग बोर्ड, कागज, मुलायम रबड़ एवं पेंसिल, ये सभी। तो आंसर आ जाएगा ये सभी, क्योंकि सबकी आवश्यकता पड़ती है। अगला है, किसी भी स्मृति चित्रण में व्यक्ति वस्तु को देखने के लिए बार बार बंद आंखों में दोहराता है, क्यों? इससे चित्रण स्पष्ट हो जाता है, गलतियां कम होती हैं, संरचना को समझने में आसानी हो जाती है, वो सभी। आंसर आ जाएगा आपका डी, उपरोक्त सभी, ठीक है। जब आप जो है बार बार बंद करके आंख को दोहराएंगे तो सभी चीज़ें जो है गलती भी कम होगी, चित्र भी स्पष्ट होगा और चित्र समझने में भी आसानी होगी। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा स्मृति चित्रण का सिद्धांत नहीं है? पेंसिल पकड़ना, वृत्ताकार संरचना बनाना, नेत्र दशा, कागज व चित्र में संयोजन। तो हो जाएगा वृत्ताकार संरचना बनाना। अगला प्रश्न है, स्मृति चित्रण के सिद्धांत में पेंसिल पकड़ने का नियम कौन सा है? पेंसिल को पेन की तरह पकड़ना, सेट करते समय पेंसिल को क्षैतिज पकड़ना, पेंसिल को उल्टा रखना, पेंसिल को सेट करने के दौरान खड़ा रखना। तो हो जाएगा सेट करते समय पेंसिल को क्षैतिज पकड़ना। जब आप सेट करते हैं तो पेंसिल को क्या करते हैं, ऐसे गिरा के पकड़ते हैं, कुछ इस तरह से होता है, सेट करते हैं नीचे से। अगला प्रश्न है, स्मृति चित्रण में रेखाओं को खींचने के संबंध में कौन सा कथन गलत है? रेखा का ऊपर से नीचे खींचना, रेखा को बाएं से दाएं खींचना, पेंसिल पर अत्यधिक दबाव डालना, हल्की रेखाओं का प्रयोग करना। तो पेंसिल पर अत्यधिक दबाव डालना, ये जो है रेखा इस चित्रण में रेखा खींचने का जो है नियम गलत है। इससे आप दबाव डालेंगे तो पेज जो है गड्ढा हो जाएगा और वह जो है लाइनिंग दिखाई देगा, जिससे आपका चित्र भद्दा दिखेगा। अगला है, नेत्र दशा के अंतर्गत दूर की वस्तुएँ कैसे आगे कैसे नजर आती हैं? छोटी, बड़ी, बराबर, बहुत बड़ी। तो दूर की वस्तु हमेशा जो है छोटी दिखाई देती है और पास की वस्तु हमेशा बड़ी दिखाई देती है। आपसे पूछा दूर की तो दूर की छोटी हो जाएगी। अगला है, स्मृति चित्रण में दूर की कतार में लगी वस्तुओं का चित्रण करते समय आगे की वस्तुओं को कैसे बनाना चाहिए? बड़ा, छोटा, हल्के रंगों में, सफ़ेद रंगों में, तो बड़ा, ठीक है। इसमें चित्रण दूर की कतार में लगी वस्तुओं को चित्रण करते समय आगे की वस्तु, तो आगे की वस्तु क्या होगी? बड़ी दिखेगी और पीछे की वस्तु छोटी दिखेगी। आंसर आपका ए जाएगा। अगला है, स्मृति चित्रण में कागज तथा चित्र में संयोजन सिद्धांत के अंतर्गत वस्तु की ऊंचाई अधिक होने पर वस्तु को किस किसकी दशा में दिशा में चित्रित करना चाहिए? कागज की लंबाई की दिशा में, वस्तु की ऊंचाई की दिशा में, कागज की चौड़ाई की दिशा में, वस्तु की मोटाई की दिशा में। तो हो जाएगा कागज की लंबाई की दिशा में, क्योंकि जब वस्तु अधिक लंबा होगा तो उसको जो है कागज की लंबाई के अनुसार हम लोग बना लेंगे। अगला प्रश्न देखें, स्मृति चित्रण विधि के अनुसार वस्तुओं का आकार मुख्यतः होता है आयताकार, बेलनाकार, वृत्ताकार, ये सभी। तो वस्तु जो है सभी प्रकार के होते हैं, ठीक है, आयताकार भी होते हैं, बेलनाकार भी होते हैं और जो है वृत्ताकार भी होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा बेलनाकार आकृति का चित्रण है? माचिस, पुस्तक, सिलेंडर, अमरूद। तो सिलेंडर होता है वो बेलनाकार होता है, बाकी जो पुस्तक है आयताकार, माचिस भी आयताकार, अमरूद जो है वृत्ताकार होता है। अगला है, आयताकार व वर्गाकार वस्तुओं के स्मृति चित्रण में किसका विशेष महत्व होता है? आकृति, त्रिज्या, क्षेत्रफल, रंग। तो हो जाएगा त्रिज्या। निम्नलिखित में कौन से वृत्ताकार आकृति की वस्तुएँ हैं? फुटबॉल, अमरूद, मिट्टी का घड़ा, ये सभी। तो ये सभी जो है वृत्ताकार आकृतियाँ हैं। अगला प्रश्न है, दृष्टि रेखा पर बर्तन चित्रण की रचना विधि के अंतर्गत चित्रण के लिए सर्वप्रथम क्या किया जाना चाहिए? क्या जाता है? बर्तन की ऊंचाई मापना, बर्तन की चौड़ाई मापना, बर्तन की ऊंचाई का अनुमान लगाना, लंबाई को अंकित करना। तो हो जाएगा बर्तन की ऊंचाई का अनुमान लगाना, कितना ऊंचा जो है बर्तन है उसी अनुसार हम लोग उसका चित्रण कर पाते हैं। अगला है, स्मृति चित्रण में प्रकाश दिखाने के लिए किस प्रकार की रेखाओं का प्रयोग किया जाता है? छोटी रेखा, मोटी रेखा, काली रेखा, पतली रेखा। तो हो जाएगा पतली रेखा। लेकिन अगर पूछा जाता कि जो है छाया दिखाने के लिए, तो छाया दिखाने के लिए मोटी रेखा, प्रकाश दिखाने के लिए पतली रेखा। इस चीज़ को ध्यान रखेंगे आप। अगला है, स्मृति चित्रण में छाया को दिखाने के लिए किस रेखा का प्रयोग किया जाता है? लाल, सफेद, मोटी रेखा, तो मोटी रेखा हो जाएगी, ठीक है। प्रकाश को पतली, पैसे प्रकाश, पैसे पतली, छह से छाया, इसको मोटी कर देंगे, ठीक है।
अगला प्रश्न है, स्मृति चित्रणों में प्रकाश तथा छाया को प्रदर्शित करने के लिए किस प्रकार के पेंसिल का प्रयोग किया जाता है? H B, two B, four B, उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी हो जाएगा डी आंसर। स्मृति चित्रण में टू बी पेंसिल का प्रयोग निम्न सामान्यतः किस रंग की प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है? काले रंग, लाल रंग, गहरे रंग, नीले रंग। तो गहरे रंग, ठीक है। तो जो टू बी पेंसिल का यूज होता है वो गहरे रंग को दिखाने के लिए किया जाता है। अगला है, स्मृति चित्रण में फोर बी पेंसिल से चित्रों के किस भाग व क्षेत्र को प्रदर्शित किया जाता है? मध्य भाग को, निचले भाग को, चित्रों के किनारे को, चित्रों की लंबाई को। तो हो जाएगा चित्रों के किनारे को, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला है सत्ताईसवां, वस्तु में सेट डालते समय अथवा सेट करते समय कौन सी आवश्यक सामग्रियाँ महत्वपूर्ण होती हैं? मुलायम रबड़, अखबार, पेपर, रुई, ये सभी। तो ये सभी, क्योंकि सेट करने के लिए सबकी आवश्यकता पड़ती है। अगला प्रश्न देखें, स्मृति चित्रण के अंतर्गत सेट करते समय किन महत्वपूर्ण बातों को ध्यान में रखना चाहिए? हाथ के नीचे कपड़ा लगाना चाहिए, गहरी पेंसिल सेट करना, पेंसिल को हल्के हाथों से घुमाना, उपरोक्त सभी। आंसर जाएगा उपरोक्त सभी। इन्हें सेट करते समय जो है सबको ध्यान में रखकर बनाना चाहिए। तो I hope ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको समझ में आए तो उसको लाइक शेयर कमेंट करें और कमेंट के माध्यम से बताएँ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। हमने इस वीडियो में ईश्वरीय चित्रण से संबंधित सत्तावन महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो है सॉल्व करवाया है, जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। अगर आप लोग इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो जो भी प्रश्न आपकी कला में पूछे जाएंगे वो सब इन्हीं वीडियो से देखने को मिल सकते हैं। इसलिए जो है आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को ज़रूर देखें और अपने दोस्तों को भी जो है शेयर करें ताकि आपके साथ साथ उनका भी जो है लाभ हो सके। तब तक के लिए take care, thank you, good bye.